Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. December 2023 का करंट अफेयर कंप्लीट किया जा रहा है, जो कि vision IAS की मैगजीन पर है, जिसमें अभी तक हमने इसके पांच चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है। मतलब पॉलिटी, आईआर, इकोनॉमी, सिक्योरिटी और Environment के टॉपिक को कवर किया। मतलब टोटल अभी तक हमने इसके पांच जो टॉपिक मेजर टॉपिक है उनको कंप्लीट किया हुआ है। आज का जो टॉपिक है हमारा वह सोशल इशू के संदर्भ में है कि सोशल इशू जो टॉपिक है इसका छठवां टॉपिक उसके संदर्भ में है। चलिए तो जान लेते हैं कौन कौन से टॉपिक के अंतर्गत मुख्य टॉपिक आते हैं, जिसके अंतर्गत पहला आता है नई प्रौद्योगिकियों और भारत में जातीय पहचान, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013। संक्षिप्त सुर्खियां दी गई हैं जैसे global initiative for academic network, gender related killing पर रिपोर्ट, महिलाओं को ड्रोन उपलब्ध कराने से संबंधित योजना, बाल श्रम पर राष्ट्रीय नीति का एक आकलन रिपोर्ट और दिव्यांग बच्चों के लिए आंगनवाड़ी पोर्टल, इसमें के संदर्भ में प्रमुख सुर्खियां रही हैं। इस सीरीज को जो कंप्लीट किया जा रहा है वो सेक्शन वाइज है। इसको रिवाइज करने के लिए आप अपने स्टेटिक पोर्शन के साथ इस करंट अफेयर को पोर्शन को कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि आपकी ये मैगजीन जो है जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक कंप्लीट कराई गई है। मतलब कि आपको पूरा एक साल का स्टडी मटेरियल यहाँ प्रोवाइड किया गया है। और आप प्लेलिस्ट में जाके आपको प्रत्येक मंथ की अलग अलग मैगजीन दी गई है, तो आप सेक्शन वाइज उसको पढ़ सकते हैं, जो कि आपका प्रत्येक लेक्चर 45 से एक मिनट से एक घंटे के बीच का है। मतलब कि ज़्यादा एक घंटे में आपका एक मंथ का करंट अफेयर कंप्लीट हो जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं हमारे मेजर टॉपिक को। पहला टॉपिक आता है नई प्रौद्योगिकियों और मानव भारत में जातीय पहचान के संदर्भ में। सुर्खियों में क्यों रहा है कि हाल ही में प्रौद्योगिकियों के उपयोग के लिए जाति के आधार पर भेदभाव और तकनीकी कार्यबल में वंचित जातीय समूहों को कम प्रतिनिधित्व होने के कई उदाहरण सामने आए हुए हैं। भारत में सामाजिक पहचान और जातिगत भूमिका के संदर्भ में देखा जाए तो सामाजिक पहचान में इसमें सामाजिक पहचान का अर्थ लोगों के उस पक्ष से होता है उसे जिसे हम हमसे जोड़ते हैं। यह एक प्रकार का स्ववर्गीकरण है और यह वर्गीकरण जैसे जाति, जेंडर, निर्जातीयता आदि जिस सामाजिक समूह में हम जन्म लेते हैं उसमें तय होता है। जाति प्रथा के अंतर्गत देखा जाए तो यह सामाजिक, धार्मिक मानदंड और सामाजिक पदानुक्रम के आधार पर सामाजिक विभाजन होता है, जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के परिवारों के जरिए आगे बढ़ा जारी किया जाता है। जातिगत विषमताओं को लिया जाए तो यह वंचित जातीय समूहों को अवसर की समानता, अवसर की असमानता और परिणाम यानी आउटकम की असमानता के स्तर पर भेदभाव का सामना करना पड़ता है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के centre for study of social inclusive and inclusive policy के अध्ययन के बारे में पाया गया है कि लगभग 27% आधुनिक भारतीय परिवार अभी भी अस्पृश्यता जैसे भेदभाव में विश्वास रखते हैं। नई प्रौद्योगिकियों और जाति आधारित असमानताओं के संदर्भ में देखा जाए तो यह नई नई प्रौद्योगिकियों में सूचनाओं तक पहुंच सुनिश्चित करके शैक्षिक उद्यमिता के अवसर प्रदान करने जाति आधारित असमानताओं को कुछ हद तक कम किया हुआ है। हालांकि इसमें ऑनलाइन उत्पीड़न, एल्गोरिथम्स में संभावित पूर्वाग्रह और हेट स्पीच को बढ़ावा देकर समस्याओं को अधिक जटिल भी बनाया गया है।
यह देश में प्रौद्योगिकियों को अपनाने और जाति आधारित अर्थव्यवस्था के जाति आधारित व्यवस्था में एक जटिल अंतर संबंध को भी दर्शाता है। उच्च जातीय समूहों के प्रभुत्व के संदर्भ में देखा जाए तो यह लोकनीति और सी एस डी एस द्वारा किए गए 2019 के सर्वेक्षण के अनुसार सोशल मीडिया पर अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के सदस्य कम सक्रिय हैं। ऑब्जर्वेशन रिसर्च फाउंडेशन की एक रिपोर्ट से पता चला है कि भारत में सोशल मीडिया पर जातिगत पहचान को नए रूप बढ़ावा दिया जा रहा है। साथ ही सोशल मीडिया पर जातिगत मानदंडों को उल्लंघन में वृद्धि भी हुई है। डिजिटल डिवाइडिंग के संदर्भ में देखा जाए तो भारत में वंचित जातीय समूहों और अन्य जातीय समूहों के बीच डिजिटल दुनिया में दो स्तरों पर डिजिटल असमानता या विभाजन मौजूद है। प्रथम स्तरीय विभाजन जो कि डिजिटल डिवाइस है या नहीं, द्वितीय स्तरीय विभाजन में डिजिटल कौशल होना होता है। इस तरह डिजिटल विभाजन बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, रोजगार के अवसरों की प्राप्ति, मौजूदा असमानता को बढ़ावा देना तथा सामाजिक प्रगति को बाधित करता है। एल्गोरिथम पूर्वाग्रह के संदर्भ में देखा जाए तो यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी नई प्रौद्योगिकियों को प्राय पुराने डेटा के आधार पर निर्णय लेने के लिए प्रशिक्षित किया गया है। ऐसे में इनके निर्णय जाति आधारित पूर्वाग्रह से पूरित हो सकते हैं और उसे बढ़ावा देने के लिए भी हो सकते हैं। उदाहरण के लिए भविष्य में एआई आधारित पुलिस प्रणाली जातिगत भेदभाव और वंचित समुदायों को अपराधी मान लेने की पुरानी मानसिकता से ग्रसित हो सकती है। कार्यबल में प्रतिनिधित्व के संदर्भ में देखा जाए तो यह प्रौद्योगिकी आधारित कार्यबल में वंचित जातीय समूहों को प्रतिनिधित्व कम प्रतिनिधित्व होता है। इसमें जाति आधारित असमानताओं का भी पता चलता है। सामाजिक कलंक और भेदभाव के संदर्भ में देखा जाए तो यह हेट स्पीच, अपमानजनक टिप्पणियां और किसी जाति विशेष के सदस्यों को लक्षित करने वाले ऑनलाइन उत्पीड़न सामाजिक कलंक को बढ़ाने में योगदान दे सकता है। साथ ही यह मौजूदा पूर्वाग्रहों और को और अधिक बढ़ावा देता है। और यह सच है कि नई प्रौद्योगिकियों ने कुछ क्षेत्रों में जातिगत असमानताओं को बढ़ावा दिया है, फिर भी इन प्रौद्योगिकियों को केवल समस्या मान लेना भी सही नहीं है क्योंकि ये समस्या का हिस्सा भी रही हैं। चलिए तो जानते हैं जातिगत असमानताओं को दूर करने के लिए नई प्रौद्योगिकियों के उपयोग के बारे में। पहला आता है डिजिटल समावेशन के संदर्भ में कि वंचित समूहों ने इंटरनेट कनेक्टिविटी सहित किफ़ायती और सुलभ प्रौद्योगिकी अवसंरचना प्रदान करने डिजिटल उपयोग के स्तर पर मौजूद असमानता को कम करने के लिए पहचान की जानी चाहिए। इससे वंचित वर्गों को शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं, वित्तीय सेवाओं और रोजगार के अवसरों पर लाभ पहुंचाने में मदद मिलेगी। दूसरा आता है राजनीतिक रूप से सक्रिय बनाने। इसके संदर्भ में आता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे सूचना नेटवर्क का उपयोग राजनीतिक भागीदारी बढ़ाने, वंचित समूहों से संबंधित निर्णय प्रक्रिया में उनकी भागीदारी बढ़ाने में किया जा सकता है। संसाधनों की पहुंच के संदर्भ में देखा जाए तो यह किफ़ायती प्रौद्योगिकी वंचित समूहों की शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, कौशल प्रशिक्षण और आर्थिक अवसरों तक पहुंच बढ़ाने में मदद कर सकता है। वित्तीय संसाधनों के कई स्रोत उपलब्ध होंगे, जैसे नई प्रौद्योगिकी, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल आवश्यकताओं, उद्यमशीलता से संबंधित प्रयासों के जरूरी वित्तीय साधनों के कई विकल्प प्राप्त होते हैं। सामाजिक जागरूकता के संदर्भ में जाति आधारित भेदभाव के बारे में जागरूकता फैलाने, समावेशिता को बढ़ाने देने, रूढ़िवादिता को चुनौती देने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और डिजिटल संचार चैनलों का उपयोग किया जा सकता है। सामुदायिक सशक्तिकरण के संदर्भ में देखा जाए तो डिजिटल प्लेटफॉर्म और एआई प्रौद्योगिकियों का उपयोग सूचना संसाधन और नेटवर्किंग के अवसर प्रदान करके वंचित समुदायों को सशक्त बना सकता है। उदाहरण के लिए अत्याचार के मामले में एआई से जुड़ी प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके केस दर्ज नहीं होने की शिकायत से दूर किया जा सकता है और एक मो-, साधारण मोबाइल ऐप अत्याचार की घटनाओं के मामले में दर्ज कर सकता है और एक ही समय में सभी सरकारी मशीनरी तक इसकी जानकारी पहुंचा सकता है। आगे की राय में देखा जाए तो प्रौद्योगिकी के स्तर पर भेदभाव को समाप्त करने की दिशा में आगे बढ़ने की सोच है। हमें नई प्रौद्योगिकियों के भीतर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के जाति विहीन समाज की सोच को एकीकृत करने की जरूरत है। साथ ही इसमें जाति व्यवस्था को लिए एआई और मेटावर्स जैसी प्रौद्योगिकियों को निम्नलिखित पहलुओं को भी अपनाया जा सकता है कि जातिगत पूर्वाग्रह की पहचान करना, जिसमें प्रौद्योगिकी का विकास करने वाले को संभावित जातिगत पूर्वाग्रहों को पहचानने के लिए प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। साथ ही एल्गोरिथम में जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने की आवश्यकता है। इसके लिए डेटा सेट में सामाजिक सांस्कृतिक मूल्यों का समावेश करने की जरूरत है। निष्पक्षता मैट्रिक्स मानक विकसित किया जाता है। विविधता और समावेशिता को बढ़ावा देना, वंचित समुदायों को सार्थक समर्थन और एआई में जातिवाद का उन्मूलन इसके प्रमुख सुझाव रहे हैं। नेक्स्ट आता है आपका टॉपिक कि महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रसिद्ध निदान अधिनियम 2013 के बारे में कि पोस को पोस मतलब कि प्रिवेंशन प्रोहिबिशन एंड रिड्रेशन अधिनियम यानी महिलाओं पर कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध निदान अधिनियम 2013 के 10 वर्ष हो गए हैं। इस अधिनियम के बारे में जानते हैं कि यह अधिनियम विशाखाबाद उन्नीस सौ संतानवे में सुप्रीम कोर्ट द्वारा जारी किया गया निर्देशों के दिशा निर्देशों के अनुरूप है। इस कानून का उद्देश्य लैंगिक उत्पीड़न से मुक्त कार्यदशा सुनिश्चित करके कार्यस्थल पर महिलाओं की असमानता का अधिकार सुनिश्चित करता है। विशाखा बनाम राजस्थान राज्यवाद में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के संदर्भ में भी जान लेते हैं कि यह निर्णय उन्नीस सौ संतानवे में आया हुआ था, जिसमें निर्णय में भारतीय संविधान के प्रदत्त सामाजिक समानता और गरिमा के साथ जीवन जीने के अधिकार के आधार पर कानूनी रूप से बाध्यकारी दिशा निर्देश जारी किए गए थे और इन दिशा निर्देशों में शामिल है लैंगिक उत्पीड़न की परिभाषा, व्यक्ति के स्थान पर संस्था और जवाबदेही सौंपना, लैंगिक उत्पीड़न की रोकथाम को प्राथमिकता देना, शिकायत निवारण के लिए एक अभिनव समाधान का प्रावधान करना इसके प्रमुख दिशा निर्देश होते हैं। अब आता है कि अधिनियम के प्रमुख प्रावधानों के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें पहले नंबर पर आता है परिभाषाएं कि पीड़ित महिला के संदर्भ में कि इसमें वे सभी पीड़ित महिलाएं शामिल हैं जो नियमित, अस्थायी, तदर्थ रूप से या दैनिक मजदूरी पर कार्य करती हैं और कार्यस्थलों पर जाती हैं और इसमें छात्राएं भी शामिल हैं। कार्यस्थल के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें सरकारी संगठन, गैर सरकारी संगठन, घर, निजी कंपनियां, शैक्षणिक संस्थान, फार्म आदि स्थान होते हैं। कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न के संदर्भ में इसमें कई प्रकार के अवांछित कृत्य भी शामिल हैं, जैसे शारीरिक संपर्क और यौन प्रस्ताव, सेक्सुअल फेवर की मांग और अनुरोध करना, महिला कर्मी पर अभद्र या कामुक टिप्पणियां करना, महिला कर्मी को अश्लील और सेक्सुअल सामग्री दिखाना होता है। नियोक्ता का उत्तरदायित्व के संदर्भ में देखा जाए तो यह अधिनियम के प्रावधानों के बारे में कर्मचारियों को जागरूक करने के लिए कार्यशालाएं और जागरूकता कार्यक्रम आयोजित करना, प्राप्त शिकायतों में उन पर की गई कार्रवाई का विवरण पर एक वार्षिक रिपोर्ट तैयार करना होता है। शिकायत निवारण समितियों के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें 50% महिलाएं होना चाहिए, जिसमें आंतरिक शिकायत समिति में नियोक्ताओं की यौन उत्पीड़न में जुड़ी शिकायत को प्राप्त करने और उनका समाधान करने के लिए प्रत्येक कार्यस्थल पर आईसीसी का गठन करना आवश्यक है।
इस समिति का अध्यक्ष कार्यस्थल पर कार्य करने वाले कर्मचारी को वरिष्ठ स्तर पर कार्यरत कोई महिला होगी, जिसमें स्थानीय शिकायत समिति के अंतर्गत राज्य के प्रत्येक जिले में एलसीसी का गठन करना होगा और यह समिति दस से कम कर्मचारियों वाले संगठनों से प्राप्त शिकायतों को दर्ज करेगी और नियोक्ताओं के खिलाफ यौन उत्पीड़न से जुड़ी शिकायत दर्ज करेगी। इसके संदर्भ में आता है। शिकायत दर्ज होने की प्रक्रिया के संदर्भ में देखा जाए तो कोई भी पीड़ित महिला यौन उत्पीड़न के खिलाफ लिखित शिकायत घटना की तारीख तीन माह के भीतर दर्ज कर सकती है और यह अवधि तीन माह तक बढ़ाई जा सकती है। इसमें दंड में देखा जाए तो यदि कोई नियोक्ता आंतरिक शिकायत समिति का गठन करने में विफल रहता है तो यह कानून के किसी अन्य प्रावधान का पालन नहीं करता, क्योंकि उस पर पचास हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है और अपराध दोहराने पर जुर्माने की राशि में वृद्धि की जा सकती है। पोष अधिनियम की उपलब्धियां एवं परिणाम के बारे में देखा जाए तो इसमें पहला आता है लैंगिक उत्पीड़न की शिकायतों की रिपोर्टिंग में वृद्धि करना। क्या महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा प्रकाशित आंकड़ों के आधार पर 2014 से 17 में दर्ज मामलों की संख्या चौवन परसेंट की वृद्धि हुई है। महिला सशक्तिकरण के संदर्भ में देखा जाए तो इस अधिनियम के तहत प्रदान किए गए कानूनी संरक्षण में महिलाओं के लिए सुरक्षित और अधिक अनुकूल कार्यस्थल पर माहौल बनाने में मदद मिली है और उन्हें अपने अधिकारों को बेहतर उपयोग करने की सुविधा प्राप्त हुई है। नियोक्ताओं की जवाबदेही में वृद्धि के संदर्भ में देखा जाए तो इस अधिनियम को लागू करने में नियोक्ताओं की भूमिका पर अधिक बल दिया है और इस अधिनियम के अनुसार कर्मचारियों के लिए सुरक्षित कार्य माहौल तैयार करना नियोक्ता की जिम्मेदारी होगी। जागरूकता में वृद्धि होना कि पोष अधिनियम पर मानव महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के हैंडबुक और प्रशिक्षण मॉड्यूल जारी किया गया है। ऐसी पहलों में महिला कर्मचारियों को उनके अधिकारों के बारे में शिक्षित करने में मदद मिली हुई है। अब आता है अधिनियम के कार्यान्वयन में मौजूद चुनौतियों के बारे में, जिसके अंतर्गत पहली चुनौती आती है कि आईसीसी का गठन नहीं करना। कि सुप्रीम कोर्ट के अनुसार देश में कई राष्ट्रीय खेलों महासंघों ने अभी तक आईसीसी का गठन नहीं किया। इसके अतिरिक्त मई 2023 में सुप्रीम कोर्ट की आंतरिक शिकायत समिति द्वारा पोष अधिनियम को लागू करने के लिए गंभीर कमियों और अनियमितताओं का उल्लेख किया जाता है। निगरानी के अभाव को देखा जाए तो सरकार ने 2019 में संसद को सूचित किया था कि वह कार्यस्थलों पर महिलाओं के उत्पीड़न में जुड़ी शिकायतों का कोई केंद्रीकृत डेटा नहीं रखती है। सभी महिलाओं द्वारा कानून का उपयोग नहीं कर पाना, अनौपचारिक क्षेत्र में कार्य करने के लिए महिला कर्मकारों को इस कानून का उपयोग नहीं कर पाती है। गौरतलब है कि भारत के लगभग 80% कामगार महिला अनौपचारिक क्षेत्र में कार्य करती है। मामलों की कम रिपोर्टिंग के संदर्भ में देखा जाए तो रोजगार होने का भय, ठोस सबूत की आवश्यकता जैसे कारकों में अभी भी यौन उत्पीड़न की सभी घटनाओं की शिकायत दर्ज नहीं हो पा रही। कानून में स्पष्टता का अभाव कि इसमें यौन उत्पीड़न के मामले में शिकायतों के लिए किसके दर्ज कराई गई इसके बारे में जागरूकता का अभाव है। साथ ही इस तरह के मामले में पूछताछ की कार्यवाही कैसे की जाए इस पर स्पष्टता का अभाव आदि होता है। नेक्स्ट आता है आपका कि वैश्विक मानदंड के संदर्भ में देखा जाए कि महिलाओं के विरुद्ध सभी प्रकार के भेदभाव के उन्मूलन पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के संदर्भ में, जिसका गठन उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ था, जो कि भारत ने इसका अनुमोदन भी किया हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने घरेलू कामगारों के अधिकारों को मान्यता दी है, जिसके तहत उन्हें सभी प्रकार के दुर्व्यवहार, उत्पीड़न और हिंसा से सुरक्षा प्रदान की गई है। इसके संदर्भ में आता है।
आगे की राय में देखा जाए तो यह कानून लागू करने वाले सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के लिए निम्नलिखित निर्देश जारी किए हैं, जिसमें पहला आता है कि सरकारी संगठनों, प्राधिकारों, प्राधिकरणों, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों, संस्थानों, निकायों आदि में आंतरिक शिकायत समिति का गठन किया गया या नहीं अथवा नहीं, इसे सत्यापित करने के लिए समय सीमा के भीतर निरीक्षण करना चाहिए। नियोक्ताओं को अपने यहाँ गठित समिति का विवरण अपनी वेबसाइट पर डालना चाहिए। अधिकारियों या नियोक्ताओं को अपने यहाँ गठित समिति के सदस्यों के कौशल को बढ़ाने के लिए नियमित रूप से ओरिएंटेशन कार्यक्रम, सैर कार्यालय, सेमिनार और जागरूकता कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए। तकनीक की मदद लेना चाहिए जिससे रिपोर्टिंग और शिकायत के निवारण में गोपनीयता बरतने, साक्ष्य को सुरक्षित रूप से दर्ज करने के मामले में तकनीक समाधानों को मदद ली जानी चाहिए। चलिए तो यहाँ पर इसके दो ही मेजर टॉपिक थे, वो फिनिश होते हैं। अब हमारा संक्षिप्त सुर्खियों का मेजर टॉपिक आता है, जिसके अंतर्गत पहला टॉपिक है global initiative for academic network के बारे में कि यह नेटवर्क केंद्र सरकार के चौथे चरण को लागू करने की मंजूरी दे दी गई है। इस कार्यक्रम के बारे में जानें कि इसकी शुरुआत 2015 में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। यह प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय फैकल्टी के सहयोग वाला एक संयुक्त शिक्षण कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य भारत में उच्चतर शिक्षण संस्थानों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के वैज्ञानिकों और उद्यमियों की प्रतिभा का लाभ उठाने के लिए प्रोत्साहित करना होता है, जिसकी पात्रता के लिए इसे सभी सरकारी और उच्चतर शिक्षण संस्थान या विश्वविद्यालय इसके पात्र होते हैं, जो नेशनल इंस्टीट्यूट फ्रेमवर्क की समग्र रैंकिंग शीर्ष में 200 में शामिल है, जिसमें कम से कम N A A C grade के प्राप्त हुआ है, जिसका लाभ कार्यक्रम भारत के शीर्ष शैक्षणिक संस्थानों और केंद्रीय विश्वविद्यालयों को विश्व के फैकल्टी के जोड़ता है। प्रस्तावित पाठ्यक्रम के संदर्भ में देखा जाए तो विदेशी फैकल्टी की सेवा लेने के लिए संस्थान मंजूरी प्राप्त करने के लिए पाठ्यक्रम कोर्स शुरू कर सकते हैं। पाठ्यक्रमों के प्रस्ताव में ट्यूटोरियल प्रैक्टिकल को छोड़कर निम्नलिखित शामिल है। पहला कि 12 से 14 घंटे का व्याख्यान या पाठन, जिसमें 5 दिन की अवधि होगी। दूसरा 24 से 28 घंटे का व्याख्यान, जो कि 10 दिन की अवधि का होगा। 10 दिन से अधिक लेकिन 2 महीने से कम अवधि तक के पाठ्यक्रम बिना किसी अतिरिक्त वित्तीय सहायता के शुरू करने की अनुमति होती है, जिसमें वित्त पोषण के संदर्भ में प्रत्येक पाठ्यक्रम के लिए आठ हज़ार डॉलर जो कि 5 दिन की अवधि के लिए और बारह हज़ार डॉलर 10 दिन की अवधि के लिए तक के लिए सहायता के लिए प्रदान करेगा। जिसमें पहला आता है विदेशी फैकल्टी के लिए यात्रा और मानदेय, होस्ट फैकल्टी और स्थानीय समन्वयक के लिए मानदेय, वीडियो रिकॉर्डिंग और त्वरित आकस्मिक व्यय होता है। राष्ट्रीय समन्वयक के संदर्भ में देखा जाए तो यह आई I T Kharagpur इस कार्यक्रम के नेतृत्व नोडल संस्थान और राष्ट्रीय समन्वयक के रूप में कार्य करता है। ज्ञान योजना के प्रमुख उद्देश्य को देखा जाए, जिसमें पहली आती है फैकल्टी या शिक्षकों को सीखने या ज्ञान साझा करने का अवसर प्रदान करना, स्टूडेंट को ज्ञान और अनुभव हासिल करने का अवसर प्रदान करना, नई शैक्षणिक पद्धतियों का दस्तावेजीकरण और करना और उनका विकास करना, विशिष्ट क्षेत्रों में संबंधित उच्च गुणवत्ता वाली पाठ्यक्रम सामग्री विकसित करना, भारतीय उद्योग में तकनीकी पेशेवरों को प्रासंगिक क्षेत्रों में अपने ज्ञान को उन्नत करने का अवसर प्रदान करना, शैक्षणिक संस्थानों में अंतर्राष्ट्रीय छात्रों और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षकों की भागीदारी की उपस्थिति को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट टॉपिक आता है इसके अंतर्गत हमारा कि जेंडर रिलेटेड किलिंग रिपोर्ट के बारे में कि यह जो रिपोर्ट है वह gender related killing of women and girls शीर्षक से यह रिपोर्ट जारी की गई। यह रिपोर्ट मादक पदार्थों और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के तथा यूएन वीमेन के द्वारा इसे संयुक्त रूप से जारी की गई। इस रिपोर्ट के संदर्भ में देखा जाए तो यह फेमिसाइड शब्द का प्रयोग हुआ है, जो कि लैंगिक कारकों के आधार पर किसी महिला की इरादतन हत्या की जाती है उसे फेमिसाइड कहा जाता है। निम्नलिखित कारकों में शामिल है। पहला आता है महिलाओं पर पुरुषों के हक और विशेषाधिकार वाली सोच होना, दूसरा पुरुषों के पक्ष में सामाजिक मानदंड और तीसरा महिला पर पुरुष के नियंत्रण और वर्चस्व का दावा करने की प्रवृत्ति आदि होती है। नेक्स्ट आता है रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर नजर डाली जाती है, जिसमें पहला आता है कि 2022 में दुनिया भर में लगभग अट्ठासी हज़ार नौ सौ महिलाओं और लड़कियों की हत्या की गई है। हत्या की गई कुल महिलाओं में लगभग पचपन परसेंट महिला उनके परिवार वाले ने ही की थी। और भारत में दहेज, जादू टोने के आरोप, लैंगिक कारणों से की जाने वाली हत्याओं में पिछले एक दशक में धीरे धीरे कमी दर्ज की गई। रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं की सिफारिशों को देखा जाए तो इसमें व्यक्तिगत, सामुदायिक और संस्थागत स्तर पर सामाजिक मानदंडों के सुधार किया जाना चाहिए। पीड़िता को सहायता और सहयोग प्रदान किया जाना चाहिए। साक्ष्य के आधार पर व्यापक तरीके से इस तरह की घटनाओं की रोकथाम और कोशिश की जानी चाहिए, इसके संदर्भ में आता है। ड्रग्स और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के संदर्भ में देखा जाए तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय अपराध रोकथाम केंद्र और संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय ड्रग नियंत्रण कार्यक्रम के विलय से की गई थी। इसके बारे में यह संस्था विश्व की नशीली दवाओं में अपराध और आतंकवाद को सुरक्षित बनाकर सभी के लिए सुरक्षा और न्याय सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। इसकी संरचना में इसके बीस क्षेत्रीय कार्यालय होते हैं, जिसमें 150 से अधिक क्षेत्रों को कवर करते हैं और ये सरकारी और गैर सरकारी संगठन के साथ मिलकर काम करते हैं। इसमें प्रमुख रिपोर्ट में world drug report, crime and drug survey इसकी प्रमुख रिपोर्ट से आती हैं। भारत में फेमिसाइड को रोकने के लिए किए गए उपाय के बारे में आता है। पहला कि सती निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी लागू किया गया है। दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ लागू किया गया है। अनैतिक व्यापार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन का कार्यान्वयन किया गया है। घरेलू हिंसा में महिलाओं को संरक्षण अधिनियम दो हज़ार पाँच किया गया है, लागू किया गया। फेमिसाइड को रोकने और आरोपी को सजा देने के लिए भारतीय दंड संहिता के तहत प्रावधान किए गए हैं कि इसमें धारा तीन सौ छिहत्तर बलात्कार और धारा तीन सौ चार बी दहेज हत्या आदि इसमें शामिल है। नेक्स्ट आता है महिलाओं को ड्रोन उपलब्ध कराने संबंधी योजना के बारे में कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महिला स्वयं सहायता समूह को ड्रोन उपलब्ध कराने के लिए केंद्रीय क्षेत्र की योजना को मंजूरी दी है। इस योजना का लक्ष्य 2023 से 24 और 2025-26 की अवधि के दौरान 15,000 चयनित महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप को ड्रोन प्रदान करना है। वे इसे कृषि के उपयोग के लिए किराए किसानों को किराए पर दे सकते हैं और एस एच जी समान आर्थिक और सामाजिक पृष्ठभूमि के 15 से 25 सदस्यों के समूह होते हैं और ये सदस्य अपने व्यक्तिगत सामाजिक और आर्थिक विकास के कार्य हेतु एक एकजुट होते हैं। सो योजना के मुख्य बिंदुओं पर नजर डाली जाए तो इसमें पहला आता है कि योजना के तहत कृषि और किसान कल्याण विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, उर्वरक विभाग, महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप और बड़ी उर्वरक कंपनियों के संसाधनों व प्रयासों के समन्वय द्वारा समग्र उपायों करने की मंजूरी दी गई है। राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और एल एफ सी तथा एस एच जी की अठारह वर्ष या उससे अधिक की आयु के एक सौ एक सदस्य को पंद्रह दिवसीय प्रशिक्षण के लिए चुना जाएगा। एल एफ सी ड्रोन आपूर्ति करने वाले कंपनियों एस एच जी।
बीच हित सेतु के लिए में कार्य करेगी। साथ ही कंपनियों में सेल्फ हेल्प ग्रुप की मदद करने के हित लेकर ड्रोन के जरिए नैनो यूरिया और नैनो डीएपी जैसे नैनो उर्वरकों के उपयोग को बढ़ावा देती है। योजना के महत्व को देखा जाए तो यह योजना महिला में सेल्फ हेल्प ग्रुप में कम से कम एक लाख रुपए प्रतिवर्ष की अतिरिक्त आय अर्जित करने में सहायता करती है और कृषि में बेहतर दक्षता सुनिश्चित करने के लिए अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देगी। इसके संदर्भ में आता है। यह फसल की उपज को भी बढ़ाएगी, किसानों को लाभ के लिए ड्रोन के उपयोग को वहनीय बनाएगी। अब भारत में ड्रोन और उसका विनिमय के बारे में जानते हैं कि पहला आता है कि ड्रोन मानव रहित हवाई यान या दूर से नियंत्रित की जाने वाली एक हवाई प्रणाली है। इसमें जमीन से या तो पायलट द्वारा या प्रौद्योगिकी की मदद से इसे नियंत्रित किया जाता है। ड्रोन के लाभों के बारे में देखा जाए तो यह लाभ कृषि क्षेत्रों में निगरानी, डीआरडीओ निशान, लड़ाकू विमान में डीआरडीओ रुस्तम, ग्रामीण बस्तियों की मैपिंग के लिए सौमित्र योजना के तहत लक्ष्य की पहचान करने के लिए डीआरडीओ लक्ष्य आदि इसके संदर्भ में इसके लाभ हैं। नेक्स्ट आता है कि ये से नागर विमानन मंत्रालय ने ड्रोन नियम 2022 जारी किया, जिसके जरिए ड्रोन नियम 2021 में संशोधन किए गए हैं। सभी ड्रोन को नागर विमानन महानिदेशालय में पंजीकृत होना चाहिए, साथ ही ऑपरेटर्स के पास उड़ाने के लिए लाइसेंस होना चाहिए। Red zone no drone zone होता है और इसके भीतर केंद्र सरकार की अनुमति के बाद ही ड्रोन संचालित किए जाते हैं। बाल श्रम पर राष्ट्रीय नीति की एक आकलन रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें संसदीय स्थायी समिति ने बाल श्रम पर राष्ट्रीय नीति की एक आकलन रिपोर्ट प्रस्तुत की है। इस रिपोर्ट की मुख्य टिप्पणियों को देखा जाए तो पहला आता है कि सतत विकास लक्ष्य 8.7 में निर्धारित लक्ष्य प्राप्त करने के लिए बाल श्रम उन्मूलन की दिशा में बहुत अधिक प्रयास किए होंगे। इसमें बाल श्रम से संबंधित नीतियों और कानूनों में बदलाव की जरूरत है। सतत विकास लक्ष्य 8.7 के तहत 2025 तक बाल श्रम के सभी रूपों का उन्मूलन करने का लक्ष्य रखा गया है, इसके संदर्भ में आता है। और देश के अलग अलग कानूनों में बालक की परिभाषा को भी अलग अलग है और जिसमें बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत 6 से 14 वर्ष की आयु के व्यक्तियों को बालक माना गया। किशोर न्याय में बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम में 2015 में 18 वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों को बालक कहा गया है। बाल श्रम और तस्करी के बीच दो मुख्य क्षेत्रों या हॉटस्पॉट होती है, जिसमें पहला आता है जिस क्षेत्रों में बांग्लादेश से आए प्रवासी रह रहे हो और दूसरा आता है असम के आदिवासी क्षेत्र। बाल श्रम की रोकथाम के लिए भारत द्वारा उठाए गए कदमों के संदर्भ में देखा जाए तो पहला आता है इसके संदर्भ में कि संविधान के अनुच्छेद 24 के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के किसी भी बालक को किसी कारखाने या खान में कम करने के लिए नहीं लगाया जाएगा। भारत में 2017 में बाल श्रम पर आईएलओ के दो बुनियादी कन्वेंशन की पुष्टि की गई है। राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना स्कीम 1988 चलाई जा रही है। बेहतर निगरानी और कार्यान्वयन के माध्यम से एनसीएलपी को सफल बनाने के लिए पेंसिल प्लेटफॉर्म विकसित किया गया है, जिसमें पेंसिल पेश pencil platform for effective enforcement for no child labour इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आता है इसमें कि रिपोर्ट की मुख्य सिफारिशों के संदर्भ में देखा जाए तो यह अलग अलग कानूनों में बालकों की अलग अलग परिभाषा को समाप्त करके कानूनों में व्याप्त कर्मियों को दूर करना है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन में कार्य या श्रम करने के लिए न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष निर्धारित की है। हाल इसके काम के लिए न्यूनतम आयु आपकी तेरह वर्ष निर्धारित की गई है।
बाल श्रम करवाने में लोगों को जुर्माने की राशि को तीन गुना या चार गुना बढ़ाने के बजाय कुछ और उपाय करने चाहिए, जिसमें संस्थानों को लाइसेंस रद्द करना, उनकी संपत्ति की कुर्क करना और कुछ ठोस कठोर सजाएं भी इसका प्रावधान इसके अंतर्गत किया गया। इसके अंतर्गत ट्रैफिक सिग्नल पर सामान बेचने तथा भीख मांगने वाले बच्चों के बारे में रिपोर्टिंग करने के लिए ट्रैफिक पुलिस जिम्मेदारी सौंपी जानी चाहिए। दिव्यांग बच्चों के लिए आंगनबाड़ी पोर्टल के बारे में देखा जाए तो यह केंद्रीय महिला और विकास मंत्रालय ने आंगनबाड़ी पोर्टल की पर एक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया है। यह प्रोटोकॉल पोषण अभियान के तहत दिव्यांगजनों की समावेशी देखभाल के लिए बनाया गया एक सामाजिक मॉडल है और यह मॉडल चरण चरणवार तरीके से लागू किया जा रहा है। इसमें दिव्यांगता के आरंभिक लक्षणों की पहचान के लिए स्क्रीनिंग, दिव्यांगों के लिए सामुदायिक योजनाओं को शामिल करना, उनके परिवारों को सशक्त बनाना, आशा या A N M auxiliary nurse midwife और राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम की टीम के माध्यम से रेफरल सहायता प्रदान करना और यह प्रोटोकॉल बुनियादी चरण में राष्ट्रीय परिचर्या की रूपरेखा 2022 के अनुरूप है, इसके संदर्भ में आता है। इसमें शुद्धि पत्र दिया गया है कि जो आपका नवंबर 2023 का करंट अफेयर है उसमें आप जो इसका सोशल इशू का चैप्टर रहेगा जिसमें 6.5 में भारत में सरोगेसी में त्रुटिपूर्ण बताया गया था, तो इसमें आपको जाके वो वीडियो देखना है, तो जिसमें इसको कुछ जिस तरीके से बताया गया है तो इसमें उसमें सुधार कर लेना है कि सुप्रीम कोर्ट ने M R K S syndrome में पीड़ित महिला को डोनर के अंडाणु का उपयोग करके सरोगेसी कराने की अनुमति लगाने हेतु सरोगेसी अधिनियम 2021 में नियम 7 पर रोक लगाई है और नियम 7 नए सरोगेसी के लिए डोनर अंडाणु को प्रतिबंध लगा दिया है। इसमें सही जानकारी इसमें इस प्रकार से दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट ने M R K S syndrome से पीड़ित महिला को डोनर के अंडाणु का उपयोग करके सरोगेसी कराने की अनुमति के लिए सरोगेसी नियम 2022 नियम 7 के कार्यान्वयन को रोक लगा दी है और सरोगेसी विनिमय संशोधन नियम 2023 में इसे संशोधित सरोगेसी नियम 2022 के नियम 7 में इस हेतु डोनर के अंडाणु शुक्राणु को उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो इसके संदर्भ में आपको वहाँ जाके एक बार चेक कर लेना है कि अक्टूबर 2023 का जो आपका मैगजीन रहा है उसमें भी ये जो 6.8 है वहाँ पर यौन शोषण कार्यक्रम, बाल यौन शोषण कार्यक्रम के संदर्भ में भी इसमें त्रुटिपूर्ण सामग्री दी गई है कि ये इसमें उसमें जो लिखा हुआ उसको आप अक्टूबर और नवंबर की जो मैगजीन का वीडियो इसमें प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है तो आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। और भी इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।